ਮੰਗਲਵਾਰ ਨੂੰ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਰਾਮਨਾਥ ਕੋਵਿੰਦ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਦੇ 550ਵੇਂ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਪੁਰਬ ਮੌਕੇ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਭਵਨ ਵਿੱਚ ਕਰਵਾਏ ਗਏ ਗੁਰਬਾਣੀ ਪਾਠ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਲ ਹੋਏ। ਇਸ ਪਵਿੱਤਰ ਮੌਕੇ ਤੇ ਸਾਬਕਾ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਡਾਕਟਰ ਮਨਮੋਹਨ ਸਿੰਘ ਵੀ ਖਾਸ ਤੌਰ ਤੇ ਪਹੁੰਚੇ। ਇਸ ਦੌਰਾਨ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਰਾਮਨਾਥ ਕੋਵਿੰਦ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਸਾਡੇ ਦਿਲਾਂ ਵਿੱਚ ਵਸਦੇ ਨੇ ਤੇ ਸਾਡੀ ਸਾਂਝੀ ਵਿਰਾਸਤ ਦਾ ਹਿੱਸਾ ਨੇ। ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਕੋਵਿੰਦ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਬਾਬੇ ਨਾਨਕ ਦੇ ਸੰਦੇਸ਼ ਸਾਰੀ ਮਨੁੱਖਤਾ ਨੂੰ ਕਲਿਆਣ ਦਾ ਮਾਰਗ ਵਿਖਾ ਰਹੇ ਨੇ। ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਨੇ ਸੱਚ, ਕਰੁਣਾ, ਦਇਆ, ਮਨੁੱਖਤਾ ਤੇ ਪ੍ਰੇਮ ਦੇ ਆਧਾਰ ਤੇ ਇੱਕ ਅਜਿਹਾ ਸਮਾਜ ਬਣਾਉਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਜਿਸ ਵਿੱਚ ਸਭ ਨੂੰ ਬਰਾਬਰ ਦਾ ਹੱਕ ਹਾਸਲ ਹੋਵੇ। ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਿੱਖ ਇਤਿਹਾਸ ਦੀ ਵੀ ਪ੍ਰਸ਼ੰਸਾ ਕੀਤੀ ਤੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਸਿੱਖ ਸਮੁਦਾਇ ਦਾ ਪੂਰਾ ਇਤਿਹਾਸ ਵੀਰਤਾ ਤੇ ਬਲੀਦਾਨ ਦੀ ਅਨੂਠੀ ਮਿਸਾਲ ਹੈ। ਸਿੱਖ ਧਰਮ ਭਾਰਤ ਦੀ ਮਿੱਟੀ ਤੇ ਸੰਸਕ੍ਰਿਤੀ ਤੋਂ ਉਪਜਿਆ ਤੇ Gurbani ਭਾਰਤ ਦੀ ਅੰਤਰਾਤਮਾ ਦਾ ਇੱਕ ਅਨਿੱਖੜਵਾਂ ਅੰਗ ਹੈ।
श्री गुरु नानक देव जी के 550वें प्रकाश उत्सव के प्रति समर्पित इस कार्यक्रम में प्रमुख रूप से उपस्थित पूर्व प्रधानमंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंह जी, सिख संगत के मानजोग मेंबरान, अन्य गणमान्य अतिथिगण, देवी और सज्जनों, सत श्री अकाल। भया जग आनंद गुरु नानक आया। उसका पूरा दृश्य यद्यपि एक घंटे से कम में हम सब लोगों ने देखा और जो सुखद अनुभूति हम सब लोगों ने यहाँ एक घंटे में महसूस की और विशेष करके जब Gurbani का रेसिटेशन हो रहा था तो उसकी एक सुखद अनुभूति, सुखद कल्पना और कुछ समय के लिए ऐसा लग रहा था कि शायद हम सभी लोग किसी गुरुद्वारा में उपस्थित हैं। पिछले एक साल से भारत में और पूरी दुनिया में गुरु नानक देव जी का 550वां प्रकाश उत्सव मनाया जा रहा। मुझे ये जानकर बहुत खुशी हुई कि पूर्व प्रधानमंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंह जी की अध्यक्षता में भाई वीर सिंह साहित्य सदन द्वारा गुरु नानक देव जी के जीवन दर्शन को लोगों तक पहुंचाने के लिए अनेक कार्यक्रमों का आयोजन किया गया। आज का कार्यक्रम भी इसी कड़ी का एक हिस्सा है। इस अवसर पर राष्ट्रपति भवन में आप सभी की उपस्थिति पाकर मुझे बहुत प्रसन्नता हो रही है। गुरु नानक देव जी के संदेश को जन जन तक पहुंचाने के प्रयासों के लिए मैं डॉक्टर मनमोहन सिंह जी और भाई वीर सिंह साहित्य सदन से जुड़े सभी लोगों को बधाई देता हूं।
पंद्रहवीं सदी के दौरान भारत में जात पात और ऊंच नीच की कुरीतियाँ फैली हुई थी। अज्ञान का अंधकार फैला हुआ था। ऐसे कठिन समय में तलवंडी साहिब के पास राय भोई में एक तेजस्वी बालक का उदय हुआ। सतगुरु नानक प्रगटिया, मिटी धुंध जग चानन होया। गुरु नानक देव जी हम सभी के दिलों में रहते हैं। वह हमारी साझी धरोहर है। वे पूरी मानवता के कल्याण का मार्ग दिखाने वाली विभूति हैं। उन्होंने सत, संतोष, दया, निम्रत और प्यार पर आधारित एक ऐसा समाज बनाने के प्रयास किए जिसमें सब बराबर हों। ऐसी मान्यता है कि एक साथ बैठकर मिल बांटकर भोजन करने की शुरुआत उन्होंने करतारपुर साहिब में की थी। आज भी सभी धर्म, जाति और समुदाय के लोग एक साथ बैठकर लंगर छकते हैं। मुझे प्रसन्नता है कि भारत सरकार ने गुरु नानक की तपस्थली करतारपुर साहिब तक गुरु के प्यारों के लिए गलियारा तैयार करने का काम बहुत तेज़ी से पूरा किया। आज से केवल चार दिन बाद यह गलियारा दर्शन करने वालों के लिए पूरी तरह खोल दिया जाएगा। इस सुखद उपलब्धि के लिए मैं सभी भारतवासियों को लख लख बधाइयाँ देता हूँ। देवी और सज्जनों, गुरु नानक देव ने मानवता को नाम जपो, किरत करो और वंड छको का महामंत्र दिया, जिसका अर्थ है ईश्वर का नाम जपो, ईमानदारी और मेहनत से अपना काम करो और जो कुछ भी कमाई करो उसे लोगों के साथ मिल बांट कर छको। अब ये हम सबकी जिम्मेदारी है कि अपने जीवन में इन आदर्शों को ढालकर समाज की विषमताएं दूर करने में लगें। गुरु नानक देव जी सभी धर्मों का सम्मान करते थे। वो ये मानते थे कि ईश्वर सब जगह मौजूद है और निर्मल मन से उन्हें प्राप्त किया जा सकता है। यह मान्यता है कि वेई नदी में स्नान करते समय बाबा नानक को परमात्मा के दर्शन हुए। परम ज्ञान प्राप्त होने के बाद उन्होंने मानवता को ये अमर संदेश दिया, एक ओंकार, सतनाम, कर्ता पुरख, निर्भय, निर्वैर, अकाल मूरत, अजूनी सैंब, गुरु प्रसाद। आदि सच, जुगादि सच, है भी सच, नानक होसी भी सच। अर्थात ईश्वर एक है, उसका नाम सत्य है, वही इस सृष्टि का कर्ता है, वह निर्भय है और किसी के साथ उसका वैर नहीं है। वो आदि स्वरूप है, अजन्मा है, स्वयंभू है, उसे गुरु की कृपा से ही जाना जा सकता है। वह आदि सत्य है, युगादि सत्य है, वह सत्य है और सत्य रहेगा भी। देवी और सज्जनों, गुरु नानक महिलाओं को समाज में समान अधिकार देने की शिक्षा देते थे।
मैं मानता हूं कि सभी बेटियों को, महिलाओं को मुक्त भाव से आगे बढ़ने के अवसर मिलने ही चाहिए। साथ ही उनकी तरक्की और कामयाबी की सराहना भी होनी चाहिए। देवी और सज्जनों, पूरे नानक, गुरु नानक पूरे मानव समाज के लिए प्रकाश स्तंभी स्तंभ यानी कि चानन मीनार बने। उन्होंने मानवता के कल्याण के लिए चारों दिशाओं में यात्राएं की। अपनी यात्राओं के दौरान वे कामरूप, श्रीलंका, कश्मीर तथा मक्का, मदीना, बगदाद जैसे स्थानों पर गए। सिख समाज को पूरी दुनिया में निर्भयता, परिश्रम और सांझी वालता के लिए जाना जाता है। इसके पीछे जहां गुरु नानक साहब सभी गुरुओं की सीख काम कर रही है, वहीं दसवें गुरु गोविंद सिंह जी की वीरता एवं पराक्रम भी। सिख समाज का पूरा इतिहास शौर्य और बलिदान की एक बेमिसाल गौरव गाथा है। यह भारत की मिट्टी और संस्कृति की देन है। Gurbani भारत की अंतरात्मा का अभिन्न हिस्सा है। मेरी शुभकामना है कि गुरुओं की यह अमर वाणी हम सबका सदैव मार्गदर्शन करती रहे। नानक नाम चढ़दी कला, तेरे भाणे ਸਰਬੱਤ ਦਾ ਭਲਾ। धन्यवाद। जय हिंद।
ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਦੇ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਪੁਰਬ ਨੂੰ ਬਸ ਕੁਝ ਸਮਾਂ ਹੀ ਰਹਿ ਗਿਆ ਹੈ ਤੇ ਪੂਰਾ ਦੇਸ਼ ਬਾਬੇ ਨਾਨਕ ਦੇ ਰੰਗ ਵਿੱਚ ਰੰਗਿਆ ਗਿਆ ਹੈ। Bureau report, Daily Post Punjabi.
ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ। ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਕੈਨੇਡਾ ਸਟੂਡੈਂਟ ਵੀਜ਼ੇ ਤੇ ਜਾਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਔਰ ਆਪਣੇ ਮਨ ਮਰਜ਼ੀ ਦਾ ਕੋਰਸ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਤੇ ਮਈ ਔਰ ਸਤੰਬਰ ਸੈਸ਼ਨ ਵਿੱਚ ਅਪਲਾਈ ਕਰਨ ਦਾ ਇਹ ਸੁਨਹਿਰੀ ਮੌਕਾ ਹੈ। ਪਿਰਾਮਿਡ ਈ ਸਰਵਿਸਿਜ਼ ਨਾਲ ਨਾ ਹੀ ਸਿਰਫ ਤੁਸੀਂ ਹੁਣ ਅਪਲਾਈ ਕਰਕੇ ਆਪਣਾ ਆਫਰ ਅਪਲਾਈ ਕਰ ਪਾਓਗੇ, ਬਲਕਿ 3 ਤੋਂ 5000 ਡਾਲਰ ਦੀ ਸਕਾਲਰਸ਼ਿਪ ਵੀ ਟਾਈਮ ਸਿਰ ਅਪਲਾਈ ਕਰਕੇ ਹਾਸਲ ਕਰ ਪਾਓਗੇ।